अभी याद है कुछ दो महीने पहले मैंने Lenovo Legion Tower का रिव्यू डाला था, तो बहुत लोगों ने मेरे से पूछा भैया लीजन टावर का रिव्यू के लिए आया था वो, मतलब क्या है, वापस नहीं गया क्या? क्योंकि आज तक भी वो मेरे टेबल पर पड़ा है। और एक्चुअल सीन क्या है, कोई ऐसा प्रमोशनल वीडियो नहीं है, ये दिल की वीडियो है। Lenovo gifted, ठीक है, gift मिले हैं मुझे, तो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ और हमारी मेमोरी बन जाती है यूट्यूब पे। बाकी तो रिव्यू है, फिर तुम देखोगे वीडियो, तुम्हें भी इंटरेस्ट आएगा आएगा ना। तो सीन क्या हुआ, जब लीजन टावर आया था मेरे पास रिव्यू होने के लिए, तब Lenovo वालों ने बोला था कि आपके लिए कुछ गिफ्ट्स भेजे हैं तो वो देख लेना। तो मेरे पास कुछ ये गिफ्ट्स आए, हेडफोन और ये माउस पैड और ये माउस और एक एक क्लॉक। अब तुम कहोगे भाई ये डेढ़ लाख के gift कैसे हो गए, तो मैं बताता हूँ। तो मैंने जब ये gift देखे, मैं Lenovo वालों को बोला भाई ये तो बहुत पड़ा है मेरे पास, ये तो आता रहता है रिव्यू के लिए, देना है तो ये टावर दो ना। उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया इस बात पर, उन्होंने लगा इतनी महंगी आइटम, क्योंकि हमारे पास क्या होता है ना, लैपटॉप पीसी वगैरह आते हैं, रिव्यू करके चले जाते हैं, मतलब रखने को नहीं मिलते, ये accessories वगैरह रखने को मिल जाती है। तो इसका मैंने रिव्यू निपटाया, उन्होंने कहा जी पिकअप करवा लो ये वो करके। और उसके दो दिन बाद मेरे पास फोन आता है कि सर आपके लिए कोरियर आया, जरा ले लो आगे। और वो कोरियर में निकलता है यही लीजन टावर, वो भी फ्रेश पीस एकदम, रिव्यू यूनिट नहीं। फिर मेरे पास Lenovo वाला कॉल आता है कि ये अब आपका है, आपकी हमने बात दिल पे लगा ली थी। मैंने कहा अच्छा ऐसा है क्या। और इसकी मैंने स्टोरी भी शेयर की थी इंस्टाग्राम पे, इन गिफ्ट्स की भी और इस टावर की भी, तो इसलिए टाइटल में 1.5 lakh लिख दिया। उसका रिव्यू हम कर चुके थे, इनका रिव्यू हमें करना है आज, और क्विक रिव्यू करेंगे, डब्बे खोलते हैं फटाफट और देखते क्या क्या है। और हाँ, उस gift में टी शर्ट भी इंक्लूडेड थी, इसलिए पहन के वीडियो बना रहा हूँ। <laughs> सारा कुछ अनबॉक्स्ड ऑलरेडी। सबसे पहले लीजन का माउस पैड ये खोल लेते हैं, नशे करने वाली पुड़िया। और ये कुछ ऐसा हमारा माउस पैड निकल जाता है, लीजन के यहाँ पे ब्रांडिंग हो रखी है। और ये जो हमारा माउस पैड है स्पीड टाइप वाला माउस पैड है। स्पीड टाइप वाला वही होता है जो थोड़ा स्मूथ होता है, और एक दूसरा टाइप भी होता है, यहीं टेक्स्ट आ रहा होगा उसका, वो थोड़ा रफ होता है। मैंने रिव्यू किए थे माउस पैड, वो वीडियो आप देख सकते हो। तो इसमें तो कुछ है नहीं रिव्यू करने लायक, बाकी लिंक्स मैं दे दूंगा description में, अगर मन करे कुछ बाय करने का तो वहां से बाय कर सकते हो हमारे लिंक से ही। Then second आती है हमारी Lenovo Smart Clock 2। Lenovo Smart Clock 1 का मैंने रिव्यू किया था, एक स्मार्ट gadgets करके एक वीडियो बनाई थी, उसके अंदर हमने वो क्लॉक रिव्यू की थी, वो भी काफी बढ़िया क्लॉक थी। तो अब ये है क्लॉक 2, जैसे केजीएफ के बाद 2 आई, अब ये क्लॉक 2 आई है, 3 भी आएगी क्या? मूवी नहीं, क्लॉक मूवी तो आएगी। <laughs> और हाँ, तुम भी सोच रहे होंगे दो महीने से आए हुए हैं, दो महीने से खोले नहीं गए अभी तक। सच में नहीं खोले थे भाई, सोचा था वीडियो बनाऊंगा और अब जाके लगा कि हाँ इसकी वीडियो बनानी चाहिए। पीसी की तो कोई टेंशन नहीं, वो तो हमने पहले दिन ही खोल खाल के अपना यूज करना शुरू कर दिया था। <laughs> इतनी एक्साइटिंग आइटम थी यार। ओ भाई पैकिंग तो बहुत सॉलिड है। यहाँ पे हमारे को, ओ, यहाँ तो कुछ भी नहीं मिलता। एक और छोटा सा डब्बा, वाह, ये हमारे स्मार्ट क्लॉक निकल जाती है। एक पावर इनपुट का अडाप्टर, थोड़ी बहुत पुस्तकें जो हम कभी नहीं पढ़ते। और क्या है? ओ भाई साहब, कहता है खुल जा भाई, कहाँ फंस गया। ओ ये इसका पैड है भाई, वायरलेस पैड। अभी बताता हूँ उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन। ये वाला पैड जो हमारा प्लास्टिक बिल्ड में आता है, यहाँ पे हमारा वायरलेस चार्जिंग का पोर्ट है, यहाँ पे हमारी क्लॉक लग जाएगी और कुछ ऐसा है। और यहाँ पे यूएसबी टाइप ए का पोर्ट भी मिल जाता है। तो यहाँ पे कुछ ऐसी क्लॉक निकल जाती है हमारी, Lenovo की ब्रांडिंग है और उसके ऊपर ना कपड़ा सा लगा हुआ है, बहुत ही बढ़िया फील दे रहा है। यहाँ पे दो बटन है प्लस माइनस के, ऑब्वियसली वॉल्यूम के होने वाले हैं। और यहाँ पे पावर ऑन ऑफ का बटन है, यहाँ पे पावर इनपुट का पोर्ट मिल जाएगा। और यहाँ पे पोगो पिन देख रहे थे आप, ये कुछ इस तरीके से इसके ऊपर ऐसे फिट हो जाती है एंड ये मैग्नेटिक है। इसके बाद लगने के बाद ये बहुत ही ये बढ़िया तरीके से अटैच हो जाती है। एंड पावर ऑन होने के बाद यहाँ पे lenovo आ जाता है। क्या बढ़िया एकदम डिस्प्ले लग रही है ना इसकी। और यहाँ पे साइड्स में हमारे लाइट भी जल जाती है, जो ये नीचे आप रिम देख रहे होंगे ना क्लॉक के नीचे, जो हमारे वायरलेस पैड से कनेक्टेड है। और बिल्कुल lenovo की टैबलेट की तरह ऑन हो रही है ये। <laughs> इसकी जो डिस्प्ले है वो फोर इंचेस की आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले, जिसका रेजोल्यूशन 800 बाय 480 है और ब्राइटनेस के निट्स वगैरह मेरे को कहीं मिले नहीं, बट डिस्प्ले ठीक ठाक ब्राइट हमारे को यहाँ पे मिल जाती है। और डिस्प्ले के अंदर ऑटोमेटिक सेंसर भी है, तो जैसे आपकी एम्बिएंट लाइटिंग होगी ना उसके हिसाब से इसकी ब्राइटनेस अपने आप एडजस्ट हो जाती है। और इसके अंदर जो स्पीकर लगा है तीन वॉट का स्पीकर है। एंड यस, इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन भी है, वन जीबी रैम है इसके अंदर, एट जीबी फ्लैश मेमोरी है और वन पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज का प्रोसेसर भी लगा है इसके अंदर। ऑब्वियसली एक डिस्प्ले वाली चीज है, यूज करेंगे तो कुछ तो कुछ प्रोसेसिंग होगी ना इसके अंदर। यहाँ पे ऑन होने के बाद गूगल होम की ऐप से हम इसको कनेक्ट कर सकते हैं। वही अपने स्मार्ट डिवाइसेस इससे अटैच करने हो वो आप कर लो, लाइट्स ऑन ऑफ करनी हो, टीवी ऑन ऑफ करना हो, और मैंने उस वाली वीडियो में बता दिया क्या क्या कर सकते हैं। इवन एलेक्सा की वीडियो बना रखी है हमने। ये हमारी स्मार्ट डिवाइसेस ऐसी काम करती है। और जो इसकी वायरलेस चार्जिंग है वो मैक्सिमम टेन वॉट तक आउटपुट सपोर्ट करती है। और अगर आपके पास वायरलेस चार्जर नहीं भी है तो पीछे यूएसबी पोर्ट है, इसके थ्रू आप फोन वोन चार्ज कर सकते हो। एंड क्लॉक फेसेस भी इसके अंदर मिलते हैं, डिफरेंट डिफरेंट क्लॉक फेसेस है, अपने अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर सकते हो। और इसके अंदर जी सेंसर भी है, आपका जैसे अलार्म बज रहा है एक मुक्का मारो उसका अलार्म बंद हो जाएगा। ये बेड के पास अगर आपके रखी हो सुबह था वो वाला सेंसर। तो बस क्विक रिव्यू में इतनी इन्फॉर्मेशन दे सकता था, काफी जल्दी दे दी मैंने आपको। और ये जो क्लॉक है सेवन थाउजेंड रुपीज की है, इसका लिंक अगर मेरे को मिलेगा तो मैं description में आपको दे दूंगा। उसके बाद हमारा gaming हेडफोन और gaming माउस और ऐसे gadgets देख के तो मैं मजा बढ़ाता हूँ यार, भैया के मतलब मस्ती आ रही है पूरी, एकदम कुछ भी मिल रहा है। और ये खरीदने का मन तो करते होगा तुम्हारा। अब ऐसा तो नहीं है ना पूरे प्राइस पे खरीद लोगे आप, कैशबैक के साथ खरीदो। यस, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ CashKaro App- के बारे में। ये कैशबैक एप्लीकेशन है जिसमें रतन टाटा जी ने भी इन्वेस्ट किया है। और इस एप्लीकेशन का सीन क्या है, description में लिंक है, वहां से आप ऐप डाउनलोड करो, इंस्टेंट आपको signup bonus मिल जाएगा पच्चीस रुपए अगर आप मेरे लिंक से करते हो। बाय चांस वीडियो नहीं छोड़ के जानी, आप venom 25 कोड लगा देना जब भी ऐप स्टोर या play store से डाउनलोड करोगे। पच्चीस रुपए तो भाई साहब देखो छोड़ने नहीं है। और इस एप्लीकेशन के अंदर आपको सारे रिटेलर मिल जाएंगे, Amazon, Flipkart, Ajio, Myntra, मतलब जहां से भी आप शॉपिंग करते हो तो सारी एप्लीकेशन ना रखो फोन में, सिर्फ CashKaro रखो, सारों से शॉपिंग वहीं से हो जाएगी, फोन की स्पेस फ्री करो। तो जैसे Amazon से आप शॉपिंग करते हो वैसे ही शॉपिंग करो, वही proceed to checkout, add to cart वगैरह करके। और जब आप पेमेंट कर दोगे और आपका ऑर्डर सक्सेसफुल हो जाएगा, आपके CashKaro आपके माई अर्निंग सेक्शन में आपको आपका कैशबैक दिख जाएगा। और ये कैशबैक ऐसा नहीं है कि सिर्फ एप्लीकेशन तक सीमित है कि हाँ CashKaro में कहीं यूज होगा, आप इसको बैंक में भी ट्रांसफर कर सकते हो और अपना फिर उसके बाद विड्रॉ करो, यूपीआई करो, जो मर्जी करो, वो तो आपका ही पैसा है ना। तो चीजें खरीदो पर स्मार्ट तरीके से, कुछ कैशबैक वगैरह कमाओ। लिंक है description में, डाउनलोड करो। और हाँ, एक सरप्राइज है जो CashKaro और मैंने मिलकर रखा है, वो वीडियो में आपको आगे बता दूंगा। और अभी माउस खोल लेते हैं। देख रहे हो भाई साहब अपने भाई का पेशेंस, बिल्कुल पन्नी पैक पड़ा है एम थ्री हंड्रेड माउस। ये हमारा Lenovo Legion का M three hundred R G B gaming mouse है। आरजीबी से बहुत प्यार है मैं, एकदम फुल एफपीएस वाला। तो इसके अंदर से एक हमारा माउस निकल जाएगा और थोड़े बहुत कागज निकल जाते हैं जो हमें कभी नहीं पढ़ने होते। और इतने सारे कागज देने की जरूरत क्या है भाई माउस में। And packing is good, very very good. यार इतनी भी अच्छी पैकिंग मत दो ना, यही ना पता लगे माउस खुलेगा कैसे।
तो यहाँ पे हमारे को कुछ ऐसा ब्लैक कलर का माउस मिल जाता है, प्लास्टिक बिल्ड में माउस है हमारा ये, और साइड में ये वाला जो एरिया आप देख रहे हो ना, ये रबर ग्रिप वाला एरिया है, इस तरफ भी और इस तरफ भी, तो पकड़ने में काफी सही लगेगा आपको माउस। माउस की ग्रिप गलत सोच रहे होगा तुम। एंड यहाँ पे हमारे को कोई ब्रेडेड केबल नहीं मिलती, रबर वायर मिलती है, बट रबर वायर जो है ना इसकी थोड़ी अच्छी सी क्वालिटी की लग रही है मेरे को, बट स्टिल मैं इस बजट में ब्रेडेड एक्सपेक्ट कर रहा था। ट्वेल्व हंड्रेड का माउस है ये, चलो उसके हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है। फीचर्स बहुत बढ़िया है, एट बटन माउस मिल जाता है आपको, जो इसके बटन है वो प्रोग्रामेबल है, आप इसकी लीजन एक्सेसरी कंट्रोल वाली ऐप में जाके कस्टमाइज कर सकते हो। एंड इसके अंदर हमारे को वन थाउजेंड हर्ट्ज का पोलिंग रेट मिल जाता है, तो यूजर एक्सपीरियंस काफी स्मूथ होने वाला आपका। And up to eight thousand DPI आपको मिलती है, ज्यादा से फर्क नहीं पड़ता, कम से पड़ता है, मिनिमम टू हंड्रेड तक आप कर सकते हो। और इसकी डीपीआई इसके बटन से भी चेंज कर सकते हैं और इसके सॉफ्टवेयर में जाके भी चेंज कर सकते हैं। और कहने को हमारा आरजीबी माउस है, बस इसका लीजन का लोगो यहाँ पे जलता है, बाकी और कहीं पे कोई लाइट नहीं है। तो देखा जाए तो बस सेटअप पे जब तक पड़ा होगा तब तक इसकी लाइट काम की है, क्योंकि जैसे आप हाथ रख लोगे उसके ऊपर गेम खेलने के लिए, बस छुप गया लीजन, खत्म। अब आरजीबी दी है तो आरजीबी आप कस्टमाइज भी कर सकते हो इसकी एप्लीकेशन से जो मैंने आपको बताई। और सबसे बेस्ट पार्ट पता है इस माउस का क्या है, इसका वेट। ये सिर्फ और सिर्फ 85 ग्राम्स का माउस है। आप यहाँ पे देख सकते हो 84, 83 ग्राम्स का माउस है। तो gaming के मामले में बढ़िया एक्सपीरियंस आपको देगा, हैवी नहीं है ना क्योंकि। और बात आती है gaming को लेके, तो मैंने इसके ऊपर वैलोरेंट वगैरह खेल के देखा था तो काफी सही एक्सपीरियंस मेरा रहा। बारह सौ रुपए के हिसाब से मंगाऊंगा, काफी सही माउस है। और बात आती है एर्गोनॉमिक्स की, तो चाहे आप पाम ग्रिप वाले हो या क्लॉ ग्रिप वाले हो, दोनों के लिए माउस का मतलब जो एर्गोनॉमिक्स है वो काफी सही है। Here comes the last accessory slash gadget of this video. और पीसी का रिव्यू सेपरेट कर रखा है, इस वीडियो के बाद जाके देखना और उसमें कमेंट करना, चाहे मुझे कॉन्ग्रेचुलेशन बोल देना, कुछ भी, मतलब आज ही पता लगा है ना आपको, मेरे पास तो भले दो ढाई महीने से है। करोगे ना, बिल्कुल करना। और हाँ, इसको खोलने से पहले आपको सरप्राइज तो बताया नहीं, CashKaro की तरफ से गिव अवे हो रहा है। आप में से कोई भी पांच लोग Amazon के फाइव हंड्रेड रुपीज के वाउचर जीत सकते हो। और कैसे पार्टिसिपेट करना है, बहुत ईजी है। डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से आपको CashKaro डाउनलोड करनी है, और अगर डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से नहीं कर रहे तो मेरा कोड लगा देना venom twenty five, अगर आप ऐप स्टोर play store से करोगे बाद में। सेकंड पॉइंट हमारा, एक आपको परचेज करनी है और वो परचेज कैंसिल नहीं करनी है। परचेज की अमाउंट कुछ भी हो, चाहे पांच रुपए, दस रुपए, पांच सौ रुपए, हजार रुपए। इस वीडियो में से अगर कुछ पसंद आ जाए, कुछ भी खरीदने वाले हो तो आप एक परचेज करो उससे, और बस वो परचेज कैंसिल मत करो, हो गया बस। उसके बाद वैसे ही हमेशा की तरह कम्युनिटी टैब में आपको रिजल्ट मिल जाएंगे। बहुत लोगों ने जीता हुआ है भाई, आप कम्युनिटी टैब जाके देखो, वहां पे मैं मंथली पोस्ट करता हूँ, जो भी हम गिव अवे करते हैं ना, CashKaro करवाता रहता है, मेरा इसमें कोई लेना देना नहीं है, मैं कभी गिव अवे नहीं करता। <laughs> तो ये आ जाता है हमारा H three hundred gaming headset. ओ भाई साहब, ये लग रहा है मस्त चीज, कागज वगैरह किसी काम के नहीं। And here comes our headset. और हेडसेट की भाई फर्स्ट लुक अगर आपको बताऊं, भाई लुक बहुत प्यारी है। कुशंस तो भाई वेरी वेरी पोलाज हैं। एंड जो बिल्ड क्वालिटी है प्लास्टिक की मिल जाती है, बट प्लास्टिक की क्वालिटी काफी अच्छी है। और सेंटर में हमारे को एक म्यूट अनम्यूट का बड़ा सा बटन मिल जाता है कुछ इस तरीके का। और यहाँ पे हमारा वॉल्यूम का व्हील है। और ये बीच में जो हेडबैंड है ये हमारा मेटल का है, और ये कुछ इस तरीके का एडजस्टेबल वाला हेडबैंड है। और इसका कुशन भी भाई बहुत सही है, एक बार लगा के देख लूं क्या? वाह क्या कंफर्ट है सीरियसली भाई, मतलब फर्स्ट इंप्रेशन बता रहा हूं मैं आपको, बहुत जबरदस्त कंफर्ट है, पता ही नहीं लग रहा है हेडफोन लगाया। अरे वेट करके देखते हैं इसका। यहाँ अगर आप देख पा रहे होंगे तो अप्रोक्सीमेटली 350 ग्राम्स इसका वेट है, और सच बताऊं 350 ग्राम्स लग नहीं रहा। एंड यहाँ पे हमारे को ब्रेडेड केबल मिल जाती है, बट केबल का कलर भाई बिल्कुल पसंद नहीं आया, या तो पूरी ब्लैक ही दे देते या पूरी ब्लू दे देते। ये ब्लू ब्लैक सा क्या कर दिया, ऐसा लग रहा है जूते के लेस हो। और आगे से 3.5 mm जैक इनपुट में मिलता है। एंड 3.5 mm जैक मैं एक्सपेक्ट नहीं करता, 2800 का हेडफोन है ये, 2800 में 7.1 सराउंड साउंड मतलब यूएसबी वाला इनपुट होना चाहिए था। कोई बात नहीं, हम साउंड टेस्ट करेंगे फिर जज करेंगे ना इसको। एंड ये अच्छी चीज है, इन्होंने स्प्लिटर इसके साथ ही दे दिया। इतने प्राइस में स्प्लिटर भी ना देते तो क्या होता। बाकी और बॉक्स के अंदर हमारा कुछ नहीं है। और जो इसका माइक्रोफोन है ना वो इस टाइप का है, ऐसे बाहर निकल गया ऐसे अंदर चला गया, <laughs> ऐसे बाहर निकल गया ऐसे अंदर चला। मस्त है ना एकदम, <laughs> गलत नहीं लेना। वैसे ऑन अ सीरियस नोट बढ़िया है चीज़। आपका माइक जब काम में ना हो आप इसको अंदर कर दो और, और आराम से आपका नॉर्मल हेडसेट की तरह लगेगा। वो माइक ऐसे मुंह के आगे रहता ना तो अच्छा नहीं लगता, तो अंदर माइक। एंड इसके अंदर हमारे को 50 एम एम के ड्राइवर मिल जाते हैं। बाकी बिल्ड एंड आउटर्स मैंने आपको बता दिए। क्विक रिव्यू है ना, तो जरा साउंड क्वालिटी सुन ले। लगाऊं काम है अब 3.5 एम एम जैक पीसी पे लगा के सुन रहा हूँ। साउंड बिल्कुल वैसी है जैसे gaming हेडफोन की होनी चाहिए, gaming के हिसाब से बना हुआ है, लाउडनेस इतनी ज्यादा नहीं है, बहुत ही बैलेंस्ड क्रिस्प है, ट्रेबल अच्छा है और बेस आपको बहुत ही स्मूथ और बैलेंस टाइप का बेस मिलेगा। तो अगर लॉन्ग आवर सेशन के लिए आप gaming के लिए लेना चाहते हो तो अच्छी चॉइस हो सकता है आपके लिए। ओवरऑल बिल्ड विल्ड बहुत अच्छी है। एंड माइक टेस्ट तो किया ही नहीं मैंने, माइक टेस्ट कर लेते हैं।
और ये जो आप आवाज़ सुन रहे हो वो इस माइक से रिकॉर्ड हो रही है। कैसी है माइक की क्वालिटी, मैं एडिटिंग के टाइम पे सुनने वाला हूँ। आप बता दो बस कमेंट करके, क्विक रिव्यू है एकदम फटाफट वाला। कैसी लगी माइक की क्वालिटी, कैसा लगा हेडफोन, कैसी लगी वीडियो, ये अभी पूछ लेता हूँ। बाकी अभी रुक जाओ, कंक्लूजन दूंगा, ऐसे भागना मत देख के। <laughs> बस यही है।
तो भाई ये था रिव्यू इन गिफ्ट्स का जो मुझे lenovo की तरफ से मिले। मुझे लगा आपसे शेयर करनी चाहिए। क्विक रिव्यू में काफी हद तक चीजें कवर कर दी। कुछ चीजें आपको लगता है डाउट ऑन gadgets के बारे में, मतलब परचेजिंग फैक्टर वाली, तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं कोशिश करूंगा पूरा रिप्लाई करने की। और जो लोग इन accessories के यूजर हैं वो भी अपना एक्सपीरियंस शेयर कर देना, औरों को हेल्प हो जाएगी, क्योंकि एक वीडियो में बहुत सारे gadgets होते हैं ना, तो पूरे हम प्रॉपरली रिव्यू नहीं कर पाते। तो बस यही था आज की वीडियो के लिए। आपको कौन सी चीज ज्यादा पसंद आई? I know सबसे ज्यादा तो वही पसंद आया होगा कि भाई साहब है मस्त चीज है, 3070 एंड 5800। वीडियो देखना इसके बाद जिसने नहीं देखी वो वाली अच्छी वीडियो है, उसमें काफी कुछ पता लगेगा और परफॉर्मेंस वगैरह देख लेना। एंड बात रही लिंक्स की, तो इन सबके लिंक्स मैं दे दूंगा description में, और CashKaro का लिंक भी आपको मिल जाएगा description में। ऐप download कर लेना, पच्चीस रुपए और कैशबैक और venom 25, हर चीज बता चुका हूँ, तो भूलना मत। आज के लिए बस इतना ही था। लाइक मार दो वीडियो को, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।